हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। I am here with a new video. ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जिन्होंने RIE Bhubneshwar में मेरिट लिस्ट में स्थान पाया है, सेलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट में स्थान पाया है और जो वेटिंग लिस्ट में जिन्होंने अपना स्थान पाया है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपको अब क्या करना है, ठीक है, instruction to the selected candidates ये भी बताऊंगा और वेटिंग लिस्ट कैंडिडेट को किस तरीके से अनुदेश हैं, निर्देश हैं, वो भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए सिलसिलेवार बात करते हैं। तो पहला ये, the selected listed candidates are required to send the scanned copy of the documents as given in the list. तो एक लिस्ट दी गई है, मैंने अपलोड कर दी है मेरे telegram channel पे और आप ऑफिशियल वेबसाइट से भी अपलोड आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो उनकी एक सिंगल पीडीएफ फाइल बनानी है, उसका naming as CEE registration number and also submit the field in the Google form in the link. यानी आपको Google form के में जो लिंक दिया गया है वहां भी सबमिट करनी है। ये देखिए, and also submit the field in Google form in the link, ठीक है, ये लिंक दे रखा है। और कितनी 10 बजे तक, 5 तारीख, 5 अक्टूबर को, 5 अक्टूबर ये लास्ट डेट मान लो आप अपनी, सुबह 10 बजे तक, यानी 4 तक ही कर देना आप, क्योंकि 10 बजे आप करो नहीं करो तो ये 5 अक्टूबर तक सुबह 10 बजे तक आपको ये जमा कर देनी है। इसके बाद आपकी इस डेट के बाद में जमा की हुई चीज कोई भी आपकी स्वीकार नहीं की जाएगी। No documents will be accepted beyond the due date and time. Okay, इसको एक बार आप दोबारा सुन लीजिए। अगर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो पीडीएफ फाइल है उसका नाम कैसे देना, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे है, ये मैं बता देता हूं आपको, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे है बारह चार सौ सड़सठ या कुछ भी है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, तो उस फाइल का नाम यही लिखना है। जो पीडीएफ फाइल बनाएंगे आप तो फाइल नाम नेम है तो आपको ये डालना है और कोई नाम आपको नहीं डालना है। फाइल नेम आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ही आपका फाइल नेम होगा। ओके फ्रेंड्स, समझ गए होंगे आप। और ये Google form है, ये ये भी आपको यहाँ जो लिंक दिया गया है वहां उसको अच्छी तरह भर के सबमिट करना है। अब आगे क्या लिखा है, तो ये स्कैन डॉक्यूमेंट्स हैं, उनकी फाइल बना के उसका नाम दे देंगे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर का, ठीक है। और गूगल लिंक यहाँ पे आपको मिल ही गया है, ये गूगल लिंक है, तो आप ये टाइप करेंगे तो आपकी स्क्रीन पे आ जाएगा। तो ये 5 अक्टूबर तक सुबह 10 बजे से पहले अपलोड करना है आपको, सुबह 10 बजे से पहले। और The selected candidates have to upload the scanned copy of the undertaking format available in institute website duly signed by both the candidate and the guardian parents. तो जो Undertaking का फॉर्म है वो आप दोनों के साइन होंगे, आपके भी साइन होंगे। ये शपथ पत्र जैसा होता है कि आप मैं रेगिंग नहीं करूंगा, ये कोई चीज आपके कोई डॉक्यूमेंट्स अधूरा है तो आप Undertaking देंगे कि मेरे पास ये डॉक्यूमेंट नहीं है, मैं दस दिन में सबमिट कर दूंगा। इस तरीके से Undertaking होती है, उसमें आपके साइन होंगे और आपके पेरेंट्स के भी साइन होंगे, यानी आप दोनों के साइन होंगे, ये ध्यान रखें, आपका और आपके पेरेंट्स का, ये ध्यान रखें, कहीं ऐसा नहीं है आप अपने ही साइन कर दें, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगली बात करते हैं, the confirmation of the admission will be uh, communicated to the candidate uh, after verification of the document submitted by the selected candidate through registered email by 7th of October uh, uh, 6 PM. तो जो कैंडिडेट होंगे उनका एडमिशन कंफर्म कर दिया जाएगा, उसका ईमेल आएगा आपके पास सात तारीख को शाम छह बजे तक। देखिए लेट हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है जैसे ये कल है मेरिट लिस्ट कितनी लेट आई थी, ग्यारह बज गए थे, मेरा इंटरनेट भी बंद होने वाला था, लेकिन फिर भी मैंने रात को अपलोड किया, तो ये लेट भी हो सकता है, आप चिंता मत कीजिए। तो आप सात बजे आपके पास ईमेल आ जाएगा, जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है उसके ऊपर आ जाएगा, ठीक है। तो आपको जो आपके जो साइन हो गए पेरेंट्स के, ओके, और यहाँ पे OBC EWS Undertaking के जो फॉर्मेट दिए गए ना, उन्हें आप फिल करके अपलोड कर देना। इनका फॉर्मेट वेबसाइट पे मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लेंगे। मेरे जो telegram channel है ना उसके ऊपर जाकर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां सारे फॉर्मेट आपको अवेलेबल है, ठीक है। सात दस दो हजार इक्कीस तक छह बजे तक आपको कंफर्मेशन का ईमेल मिल जाएगा। बस आपका ईमेल एड्रेस सही होना चाहिए और वेरिफिकेशन के बाद आपकी सीट कंफर्म हो जाएगी। तो कंफर्म हो जाएगी तो आपको मेल मिलने के बाद यानी सात अक्टूबर के बाद फी पेमेंट कर देना, फी पेमेंट कर देना। चाहे आप इसको आठ नौ को भी कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, सात तारीख को कोई जरूरी नहीं है सात को ही आप फी, फी पेमेंट करें। यहाँ लिख लिख रखा है कि request, request amount of fee must be submitted online after the clearance in certificate document verification. तो वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर देंगे, आपके पास मेल आ जाएगा। ये डेट यहाँ छह दस दे रखी है, इसको आप सात ही मान लो आपको, तो ये छह दस दे रखी है तो आप छह को मत करा देना कोई भी, आपको सात अक्टूबर के बाद ही कराना है जमा। जब आपके पास मेल आ जाए ना उसके बाद ही जमा कराना है, पहले जमा नहीं कराना है, नहीं कोई मतलब नहीं है इस बात का, ठीक है। और ये एसबी कलेक्ट के थ्रू जमा करानी है, यहां बता रखा है एसबी कलेक्ट के थ्रू जमा करानी है, और ये यहां लिंक भी दे रखा है। और पेमेंट स्लिप आप रख लेंगे, उसको फिर आपको जो पेमेंट स्लिप है उसको भी आपको भेजना है, और ये जो फी स्ट्रक्चर मैंने अलग से वीडियो डाल दिया है, यहाँ देख ही रहे हैं। जनरल OBC EWS की ये फी है, ये तेरह हजार पाँच सौ पिचासी, thirteen thousand five hundred eighty five and S C S T candidate है इनको फाइव हजार, फाइव थाउजेंड रुपीज की इसमें जो है ट्यूशन फीस में इनको छूट मिलती है, तो इनको ये कम कर लेंगे तो ये आठ हजार पाँच सौ पिचासी रुपये हो जाएंगे। अब ये स्टेप फॉर पेमेंट दे रखा है, तो ये, ये आप देख लेंगे किस तरीके से स्टेप है। सेलेक्ट द लिंक, क्लिक, ये यहाँ जाना है, ओडिशा सेलेक्ट करना आपको, ऐसा नहीं है कि आपका स्टेट बिहार है तो आप बिहार सेलेक्ट करें। Odisha select the type for institution, आपको फिर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट गो सेलेक्ट इंस्टीट्यूट, तो RIE Bhubneshwar select कर, कर देना है। सबमिट सेलेक्ट कैटेगरी आपकी OBC SC ST जो भी है, जनरल है जो भी है। नेम ऑफ द क्लास जो B A B Ed या जो B SC B Ed जो भी हो आपकी B A B Ed, और ये सब डिटेल आपको फिल करनी है। और क्या करना है, the original school college leaving certificate, transfer certificate, T C C C, ये सब माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ये जो जितने भी सर्टिफिकेट लगे हैं ना, तो आपको ये, ये फी पेमेंट के बाद आपको पंद्रह दिन के भीतर भीतर, विद इन फिफ्टीन डेज, ठीक है ना, विद इन फिफ्टीन डेज तो आपको ये भेजने हैं। या तो आप स्पीड पोस्ट से भेज सकते हो, और आपको खो-, खोने का डर है तो आप इनको रजिस्टर्ड डाक से भी भेज सकते हैं, तो उसकी रसीद आएगी आपके पास, इसलिए आपको पंद्रह दिन के भीतर भीतर ये भेजना है। भेजना है। ये एड्रेस नीचे लिखा है, ये IC academic section, regional institute of education, education Sachivalaya Marg, Bhubaneswar, ये पिन कोड लिखा है, और ये ओडिशा। इस एड्रेस पे आपको ये पंद्रह दिन के भीतर भीतर भेजना, मतलब पंद्रह दिन के भीतर भीतर पहुंच जाना चाहिए। आप तो अपना काम है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होंगे, नहीं है तो जुटा के फटाफट पंद्रह दिन के भीतर भीतर, यानी आप विद इन टेन और इलेवन डेज आप भेज देंगे, यहां से रवाना कर देंगे तो पंद्रह दिन के भीतर भीतर पहुंच जाएंगे। वैसे तो आपको तुरंत आपका फी पेमेंट होता है उसके अगले दिन ही भेज दो, ठीक है। अब आगे चलते हैं। आपका कोई भी सर्टिफिकेट जाली या फर्जी नहीं होना चाहिए। ये आपका प्रोविजनल सर्टिफिकेट है, जो ये, ये, ये आप सॉरी, आपका ये एडमिशन है प्रोविजनल है। तो जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, आप अंग्रेजी में तो पढ़ ही रहे हैं या लिखा हुआ है, तो आपका जो, आपका जो वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट्स का, उसके बाद ही आपका जो एडमिशन है वो कंफर्म माना जाएगा। आपका कोई भी सर्टिफिकेट जाली या फर्जी पाया गया तो आपका एडमिशन कभी भी रद्द हो सकता है। ये फाइनल वेरिफिकेशन तक प्रोविजनल एडमिशन ही माना जाएगा। ध्यान रखिए, लास्ट में physical वेरिफिकेशन होगा, आपके डॉक्यूमेंट्स देखे जाएंगे कि आपके सही हैं कि नहीं है, तब भी आपकी कोई गलती मिल गई तो आपका कैंडिडेचर है वो रद्द हो जाएगा और आपके खिलाफ आवश्यक कार्रवाई भी की जाएगी। और अगर आपने अधूरे डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं, ठीक है, if any the admission, if the candidate submit forget, forged certificate, ये मैंने बता दी है। अगर आपने अधूरे डॉक्यूमेंट सब सबमिट किए हैं या चाहे गए डॉक्यूमेंट्स सबमिट नहीं किए हैं तो भी आपका एडमिशन रद्द हो जाएगा और सीट है वो नेक्स्ट कैंडिडेट को चली जाएगी, ठीक है। और अगर शेड्यूल टाइम पर फी पेमेंट नहीं किया तो आपकी सीट कैंसिल हो जाएगी, तो फिर दूसरे को चला चली जाएगी, ठीक है। तो ये प्रोविजनल एडमिशन है, ये आपके फी के ऊपर डिपेंड करता है, आपके डॉक्यूमेंट्स पर डिपेंड करता है, और सही फॉर्म आप सही फॉर्म फिल करके देंगे और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का physical वेरिफिकेशन यानी भौतिक सत्यापन होगा, तभी आपकी एड, आपका एडमिशन कंफर्म होगा। ये देखिए यहां लिखा है कि ये seat will go to the next candidate from from the merit list. Merit list यानी जो सेलेक्टेड कैंडिडेट की जो वेटिंग, वो उसके बाद जो waiting list candidate होंगे उनके पास ये सीट चली जाएगी। अगर आपका कोई भी एक्शन यानी आपकी कोई जाली कागजों, कागजों का एक्शन हुआ, आपका फर्जी कागजात हुए, या फिर आपने फी सबमिट नहीं कराई है ना, तो नियमानुसार कार्रवाई तो होगी ही होगी और आपका कैंडिडेचर है वो भी कैंसिल हो जाएगा। यहां बात लिखिए, the candidates are advised to visit the institute website from time to time. तो आपको इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे टाइम टाइम पर विजिट करते रहना चाहिए। Institute W W W dot R I E B B S dot A C dot in, तो इसके ऊपर अपडेट के लिए आपको समय समय पर जाना चाहिए। अब चलते हैं Waiting list वालों के लिए क्या है। एक तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जो Waiting list वाले कैंडिडेट हैं वो भी अपना हौसला बनाए रखें, होपफुल रहें कि बहुत सारे बच्चों का एडमिशन होता है, ये सारे जो, जो लिस्ट में सेलेक्टेड कैंडिडेट होते हैं वो एडमिशन नहीं लेते हैं। कोई मेडिकल में चला जाता है, कोई आईआईटी में चला जाता है, जो ज़्यादा मार्क्स होते हैं और कहीं एडमिशन ले लेता है। तो आपकी उम्मीदें बनी हुई हैं, तो आपको इंतजार करना है और आपके लिए भी लगभग वही निर्देश हैं, कोई ज्यादा अंतर नहीं है। बस ये है कि आपके लिए डेट अलग है कि आपको ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं, यो, ये डेट है आपकी 9/10/2021, यानी आपको दस, दस बजे तक टेन ए एम ये टाइम है आपका, और आपको 9/10/2021 तो आपको 9 अक्टूबर तक अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर देने। आप अपनी डेट 8 ही मान के चलिए, 8 अक्टूबर तक आपको ये डॉक्यूमेंट सबमिट कर देते हैं। आपके डेट अलग है इसमें, और ये एक डेट और अलग है, ये वाली डेट है, ये 15 दे रखी है आपकी। तो ये दो चीजों का ध्यान रखेंगे।
और निर्देश वो क्यों वही है कि आपको भी पीडीएफ फाइल बनानी है और अपने रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन नंबर के हिसाब से बनानी है। ये देखिए आप यहाँ पे लिखा है, वो, वो जो बात मैंने उन, उन बच्चों के लिए बताई है वही बात आपके लिए लागू है कि आपको ये सिंगल पीडीएफ फाइल बनानी है और नेम देना है उसको सीई रजिस्ट्रेशन नंबर। जो आपका अगर बारह छह सौ बहत्तर है तो आप उसको ऐसा नाम दे देंगे, पीडीएफ फाइल का नाम रजिस्ट्रेशन नंबर है वही आपकी फाइल का नाम हो जाएगा। और फॉर्म को सही ढंग से भर करके और इसको नौ तारीख को दस बजे से पहले पहले इसको जमा करा देंगे। और ये सारी बातें वो की वही है। एक डेट और चेंज है कि आपको फिर पंद्रह तारीख से पहले पहले आपको सूचना कर दी जाएगी। जो कैंडिडेट वेटिंग लिस्ट में से सेलेक्ट किए जाएंगे, वेट लिस्ट कैंडिडेट है उनका भी सिलेक्शन होगा। जब ये सिलेक्टेड कैंडिडेट नहीं जाएंगे तो सिलेक्टेड कैंडिडेट नहीं जाएंगे तो उनको फिर वेट लिस्ट में से कैंडिडेट लेंगे, तो उन आपको फिर ईमेल के द्वारा सूचित कर दिया जाएगा। तो आपके फॉर्म भरा हुआ होना चाहिए। तो जब ईमेल करेंगे तो पंद्रह तारीख से पहले पहले after the verification of document submit through registered email by fifteenth of October, तो ये कंफर्मेशन हो जाएगा। तो आपको the confirmation for uh, submission of fee will be communicated to the selected candidate from waiting list. तो वेटिंग लिस्ट में से जो बंदे सेलेक्ट होंगे उनको कम्युनिकेट कर दिया जाएगा, ईमेल कर दिया जाएगा पंद्रह तारीख से पहले पहले। तो फिर आपको क्या करना है, पंद्रह तारीख को जब सूचित कर दें तो आपको फीस सबमिट कर देनी है एस बी कलेक्ट के द्वारा। कब करनी है, पंद्रह के बाद बीस तक, यानी आपको सोलह तारीख से लेके बीस तारीख से पहले पहले अपनी फीस जमा करा देनी। ठीक है, पांच दिन का टाइम बहुत होता है वैसे, ठीक है ना, तो छह ही हो गए तो एक तरीके से। तो आप ये काम कर देंगे, ओके। और बाकी कोई वो सारी चीजें सेम है, आप देख सकते हैं, ये फीस सेम है और ये सारी शर्तें सेम है। आपको ये आपको ये रजिस्टर डाक से द्वारा डाक के डाक से पंद्रह दिन के भीतर भीतर भेज देना है, वो सारी बातें और सारी जो आपके लिए जरूरी बात है वो आप यहां देख सकते हैं। क्या बात है, ये ग्यारहवां नंबर का पॉइंट देखिए, the wait list listed candidates will be communicated for chance admission as per merit based upon vacancy after admission of selected candidates. However, an overall waiting list is prepared for information and readiness of candidate. तो वेट लिस्ट कैंडिडेट को कब बुलाया जाएगा, कब चांस दिया जाएगा, कभी कब कम्युनिकेट किया जाएगा, कब चांस मिलेगा, जब मेरिट बेस्ड जो मेरिट सेलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट होगी उसमें से कई बच्चे एडमिशन नहीं लेंगे तो जो सीट रिमेन बचेंगी तो आपको फिर कम्युनिकेट कर दिया जाएगा। ठीक है, इसके लिए वेटिंग लिस्ट निकाल दी गई है और वेटिंग लिस्ट मैंने आपको telegram channel पे अपलोड भी वहां भी अपलोड कर दी है और वीडियो भी बना दिया है। तो उनकी तैयारी के लिए, रेडीनेस के लिए और इंफॉर्मेशन के लिए ये सीट मेरिट Waiting list निकाली जाती है। तो आप सब सावधान रहे, वेटिंग लिस्ट वाले अपनी आशा बनाए रखें। मैं आपको फिर कहता हूं, वेटिंग लिस्ट वालों का बहुत सारों का नंबर आता है, ठीक है ना, दूसरी लिस्ट भी निकलती है, तीसरी लिस्ट भी निकलती है। चलिए, ये थी आज की जानकारी। तो ये आज ये B A B Ed का था। अगले वीडियो में मैं और B SC B Ed के लिए भी लेके आऊंगा और आपको बता दूंगा कि मैं आज आपको सुबह से वीडियो नहीं दे सका, तो इसका कारण ये था कि इंटरनेट बंद था राजस्थान में, तो आप मुझे माफ़ करेंगे। और, और कहीं किसी RIE से अभी तक कोई सूचना नहीं थी, जो भी सूचना मिलेगी मैं दे दूंगा। RIE Ajmer का भी मैंने देखा और बहुत सारे प्रश्न आए हुए थे, RIE Mysore से भी आए हुए हैं, सोनम, कुलदीप, विमल, गजेंद्र, प्रकाश गढ़वीर, ये सब मेरे को RIE Ajmer की मेरिट लिस्ट के बारे में पूछ रहे हैं, आदर्श RIE Mysore की मेरिट लिस्ट के बारे में पूछ रहे हैं। आप निश्चिंत रहे, रात को 12 बजे भी आएगी तो मैं अपलोड कर दूंगा, don't worry. आप बस telegram channel भी को भी ज्वाइन कर लीजिए और मेरे यूट्यूब चैनल पे बने रहिए। ओके फ्रेंड्स, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।